चैनल बन गया, Videos भी अपलोड कर रहे हैं, लेकिन व्यूज़ नहीं आ रहे, थोड़ी गड़बड़ हो रही है। अब समझ नहीं आ रहा क्या करें, कितने Videos दिन में डालें, हमारा कंटेंट बराबर है या नहीं, इसकी भी जानकारी नहीं मिल पा रही। अगर ऐसी ही कोई इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए है तो मेरा ये आज का Video ज़रूर देखें। आइए शुरू करते हैं आज का video. Hello friends, welcome to my channel TipsBuzz. अब आपने चैनल तो बना लिया है, आप Videos भी अपलोड कर रहे हैं, लेकिन Videos पर व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। अब आपको ये नहीं समझ रहा कि कितने Videos आपने एक दिन में डालने हैं। आप कितने Videos डालेंगे तो आपका YouTube चैनल प्रमोट होगा। अब अक्सर क्या होता है कि हम Videos तो डालते हैं, लेकिन हमारे Videos पर व्यूज़ नहीं आते हैं। YouTube इम्प्रेशंस तो भेजते हैं बट व्यूज़ नहीं आते हैं। ये क्यों होता है? असल में इसकी जो असली वजह है वो है कंटेंट। आपका जो कंटेंट है वो या तो डिमांड में नहीं है या आपने उस पर्टिकुलर कंटेंट का बराबर से Video नहीं बनाया है कि जिससे जो व्यूअर आपका Video देख रहा है वो एक बार देख लेगा तो सेकेंड टाइम उसे इतना इंटरेस्ट नहीं आएगा, उसे उतनी Video देखने के बाद सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगी। तो जब आप Video बनाते हैं तो कंटेंट नॉलेज भी जरूरी होता है। आपको कंटेंट की पढ़ाई नहीं करनी है, लेकिन कंटेंट को आपने समझना है। अब किस हिसाब से आपने कंटेंट को समझना है? अगर आपका कंटेंट अगर किसी गैजेट्स के रिलेटेड है, इलेक्ट्रॉनिक्स के रिलेटेड है, तो आपने क्या करना है, उसी के रिलेटेड पाँच छह Videos देखने हैं, अपना न्यू कंटेंट क्रिएट करना है और उसके बारे में बोलना है। कंटेंट का नॉलेज से ये मतलब नहीं होता कि आपने उस कंटेंट की पढ़ाई करनी है या आपने उस कंटेंट की बारीकियों को समझना है। कंटेंट को आपने एनालाइज करना है, कंटेंट को आपने सिर्फ समझना है और अपना क्रिएशन उस पर्टिकुलर Video में बनाना है। एज it is ही अगर आप अपना दूसरे के Video को देखकर Video बना लेंगे तो उससे क्या होगा, जो व्यूअर है वो यही सोचेगा कि ये कंटेंट तो वो पर्टिकुलर यूट्यूबर ने बोला था, कुछ नया नहीं आया इसमें। तो इसीलिए वो क्या करता है, नेक्स्ट टाइम के जो आपके Videos आप अपलोड करते हो उनको वो स्किप कर देते हैं। इसीलिए कोई एक आध Video में आपका व्यू आएगा तो दूसरे तीसरे Videos में व्यू डाउन हो जाता है। तो इसीलिए जब आप किसी पर्टिकुलर कंटेंट के ऊपर Video बनाते हो तो उस कंटेंट को एनालाइज करो और रिक्रिएट करो उस पर्टिकुलर कंटेंट के Video को। तो इससे क्या होगा, आपने जिस कंटेंट के ऊपर Video बनाया है उससे आपका Video रिक्रिएट हो जाएगा और व्यूअर को देखने के लिए क्यों मजा आएगा, क्योंकि आपने उसमें कुछ एक नई बात बताई है या आपका जो बताने का तरीका था वो व्यूअर को पसंद आया। अब मान लो जैसे कि आप एक स्टोरी बता रहे हो, वो स्टोरी तो बहुत बार एक बच्चे ने सुनी है, लेकिन जिस तरीके से आपने उस स्टोरी को बताया है, जिस तरीके से आपने उस स्टोरी को रीड किया है और जो आपने अपना टोन रखा है वो स्टोरी सुनाते टाइम, वो उस बच्चे को बहुत पसंद आया। इसीलिए वो ये वेट करता है कि आप कब अगली स्टोरी डालेंगे तो वो आपकी स्टोरीज देखेगा और ऐसे ही आपके चैनल पर व्यूज आएंगे। तो मायने ये नहीं रखता कि आप YouTube के ऊपर कितने Videos डालेंगे तो आपका चैनल प्रमोट होगा। आप एक डालो तो भी आपको भरपूर व्यूज आएंगे। क्यों? क्योंकि आपका कंटेंट बहुत ही अच्छा था। अगर आप तीन डालेंगे तो आपका चैनल बहुत जल्दी प्रमोट होगा और व्यूज तो भरपूर आएंगे ही। क्यों? क्योंकि आपके कंटेंट में दम था। अब चाहे आप एक अच्छा दमदार कंटेंट का Video डालो या तीन थोड़े से ओके ओके कंटेंट के Video डालो, व्यूज आपको उन्हीं कंटेंट्स के ऊपर मिलेंगे जिन कंटेंट्स की डिमांड चल रही है। तो ये मायने नहीं रखता कि Videos आपने एक, तीन या पांच डालने हैं। Video डालते टाइम आपने हमेशा कंटेंट के ऊपर फोकस करना है। तो मेरी पर्सनल राय है कि आप जब भी Video बनाएं तो कंटेंट पे फोकस करें और कंटेंट को एनालाइज करने के बाद अपने Video को रिक्रिएट करें और उसे रिकॉर्ड कर कर अपलोड करें। I hope आज की इंफॉर्मेशन आपको हेल्पफुल लगी होगी। प्लीज़ इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स में जरूर शेयर करें। ऐसे ही मेरे चैनल को सपोर्ट करते रहें। मिलते हैं अगले Video में। बाय।